नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में जो आप सभी के लिए फ़ायदेमंद हो। हर वक्त हमारा ये प्रयास होता है कि आप सभी के लिए अच्छी जानकारी लेकर के उपस्थित हों ताकि आपको इसका लाभ मिल सके। जी हाँ, ये जो औषधि मैं आपको आज बताऊंगा ये सौ बीमारियों का सिर्फ एक इलाज है। जी हाँ, इसको प्रयोग करेंगे आप तो आपको डॉक्टर के पास कभी भी नहीं जाना पड़ेगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अखरोट के बारे में। ये बहुत ही गुणकारी और लाभकारी औषधि है। वैसे तो आप सभी जानते हैं अखरोट के बारे में, इसीलिए इसके पौधे की संरचना और इसके बारे में बताने से ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि हम आप सभी को आज बताते हैं बीमारियों से बचने के लिए कैसे आप अखरोट का प्रयोग कर सकते हैं और किन किन बीमारियों को दूर करने में गुणकारी और लाभकारी हितकारी सिद्ध होती है अखरोट। जी हाँ, अखरोट का सेवन करने से आपको नींद बहुत अच्छी आती है। नींद लाने के लिए ये बहुत ही अच्छी है क्योंकि इसमें मेलाटोनिन जो एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट है अच्छी मात्रा में होता है इसमें, जिसकी वजह से आपको नींद अच्छी आती है। जैव उपलब्ध रूप में अखरोट में ये मौजूद होती है, इसीलिए आपको इसका फ़ायदा मिलता है। ओमेगा थ्री एक बहुत महत्वपूर्ण पोषक तत्व है जो कई रोगों को रोक सकता है। अखरोट में इन अच्छे वसा का एक अच्छा उच्च एकाग्रता है जो हृदय रोगों के जोखिम को कम करता है, बेहतर संज्ञानात्मक कार्य को बढ़ावा देता है और विरोधी भड़काऊ संपत्ति है जो अस्थमा, गठिया और छाल रोग और एक्जिमा जैसे सूजन से संबंधित अन्य त्वचा रोगों से आपकी रक्षा करता है। Antioxidant, phenol, vitamin E, gallic acid और एलेगिक एसिड जैसे कई पोषक तत्वों से भरा होता है अखरोट। कोलेस्ट्रॉल का स्तर कम करता है, यानी कि आपको हार्ट अटैक से भी बचाता है। अखरोट में एलेजिक एसिड एक एंटीऑक्सीडेंट यौगिक है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ा देता है। इसके विरोधी गुण भी खतरनाक बीमारियों से लड़ने में मदद करते हैं। इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड के उच्च स्तर होता है जो मस्तिष्क की कोशिकाओं में प्रवेश करने वाले महत्वपूर्ण पोषक तत्वों की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और अपशिष्ट कोशिकाओं को बाहर निकालता है और आपका दिमाग भी इससे बहुत तेज होता है। बहुत ही अच्छी औषधि के रूप में ये कार्य करता है दिमाग के लिए। इसके अलावा आपके अगर बाल झड़ रहे हों तो उसको रोकने के लिए ये बहुत ही अच्छी औषधि है। अगर आप अपने बालों को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो आपको ज़रूर सेवन करना चाहिए अखरोट का, क्योंकि इसमें विटामिन ई होता है जो बालों के लिए बहुत ज़रूरी होता है और ओमेगा थ्री फैटी एसिड। इसके अलावा अखरोट खाने से मुंह में लार अच्छी मात्रा में बनता है और मुंह में लार बनेगा तो आप बहुत सारी बीमारियों से बचेंगे, क्योंकि खाना आपका अच्छे से डाइजेस्ट होगा और जब खाना अच्छे से डाइजेस्ट होगा तो आपको कब्ज की भी शिकायत नहीं होगी। कब्ज नहीं होगा यानी कि पेट क्लीन रहेगा तो आप हज़ार बीमारियों से बचे रहेंगे, सौ क्या हज़ार बीमारियों से आप दूर रहेंगे। पेट से ही किसी भी बीमारी का, खास करके इंटरनल बीमारी की शुरुआत होती है, तो उससे बचने के लिए ये बहुत ही अच्छी है। तो उससे बचने के बहुत ही अच्छी है तो है, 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 बहुत ही अच्छी है तो है।